हेलो दोस्तों, Pooja Ayurveda चैनल में आप सभी का स्वागत है।
दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बार बार छींक आने के घरेलू उपाय, जिसको मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहती हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो बिना स्किप किए आप अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, छींक आने की पहले हम वजह जान लेते हैं। छींक आने की वजह हमारी नाक में किसी तरह की परेशानी होना, धूल प्रदूषण और किसी चीज़ से एलर्जी के कारण हमें छींक आती है। दोस्तों, दरअसल छींकना हमारे शरीर की शुद्धि का एक हिस्सा है। जब नशिका द्वारा द्वार में किसी भी प्रकार का अवरोध उत्पन्न होता है तब हमें छींक आती है, जिससे नशिका का द्वार साफ हो जाता है और सारे अवरोध बाहर निकल जाते हैं। दोस्तों, तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है छींक आना हमारे शरीर के लिए। छींकें हानिकारक तब होती हैं जब हद से ज़्यादा आती हों। दोस्तों, छींकें आपके लिए हानिकारक साबित हो सकती हैं। धूल मिट्टी, तेज प्रकाश, इत्र, चटपटा खाना, काली मिर्च या सर्दी जुकाम से भी छींकें आती हैं। दोस्तों, इसके लिए आपके नाक की हड्डी बढ़ना और इसकी बड़ी वजह है नाक का हड्डी बढ़ना। खट्टे फलों जैसे कि संतरा, नींबू आदि में फ्लेवोनाइड्स होते हैं। यदि सर्दी जुकाम और एलर्जी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा जिम्मेवार होते हैं। दोस्तों, छींकें आ रही हैं तो इसे पीकर आप ठीक कर सकते हैं। इसके लिए इससे आपको तुरंत राहत मिलेगी। दोस्तों, तुलसी में भी एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। अगर लगातार एलर्जी की शिकायत है आपको तो गर्म पानी में तुलसी की तीन चार पत्तियां डालें और सोने से पहले यह पानी पिएं। जिस चीज़ से एलर्जी हो उसके संपर्क में ना आए दोस्तों। उस उस जगह जाने से, उस चीज़ को यूज करने से बचें। अजवाइन की धुनी लेने से भी इस परेशानी से राहत मिल सकती है। दोस्तों, एक कपड़े में आप अजवाइन को बांध लें, उसको सूंघते रहें, जिससे कि आपकी एलर्जी में बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, तो ये सब तरीके हैं जो कि छींक को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, तो आप ट्राई कर सकते हैं। छींक रोकने में अदरक भी बहुत ही ज़्यादा मददगार होती है। दोस्तों, अदरक को बारीकी से काट लें, दो चम्मच शहद डालें, गर्म पानी में डाल कर रोज़ाना इसे सोने से पहले पी सकते हैं। छींक आ रही है तो इसे पी सकते हैं आप, इससे तुरंत राहत मिलेगी। ये भी बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। दोस्तों, अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.